hello दोस्त, आज की ये वीडियो PEDAGOGY AND PSYCHOLOGY के 20 ऐसे क्वेश्चन लेकर आपके सामने आई है जो सवाल आपके पेपर को पास करा के ही मानेंगे। DSSSB PRT TGT PGT NTT किसी की भी तैयारी कर रहे हो, पिछले साल के पेपर देखोगे, ये क्वेश्चन ट्राई करोगे तो आप लोगों को कोई रोक नहीं पाएगा अपनी तैयारी से, अपने एग्जाम को क्लियर करने से। अपने नंबर काउंट करते रहना, बहुत जल्दी 20 क्वेश्चन हम करेंगे। खासियत ये होगी कि एक घंटे में 20 क्वेश्चन नहीं होंगे, हम 10 से 15 मिनट के अंदर ये 20 क्वेश्चन करेंगे। और आज के ये क्वेश्चन थोड़े से टफ, थोड़े से टफ वाले हैं, तो देखता हूं आप क्या स्कोर करते हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के अपने क्वेश्चंस को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन देखिए, पहला क्वेश्चन है आप लोगों के सामने, एक खेल क्रिया के दौरान चोट लगने पर रोहन रोने लगा। उसके पिता ने उसे देखकर कहा, लड़कियों की तरह व्यवहार ना करो, लड़के रोते नहीं हैं। अब उसके पिता ने कहा कि लड़कियों की तरह व्यवहार ना करो, लड़के नहीं रोते हैं। तो पिता का यह कथन क्या है? देखिए, पिता जो ये पिता का ये कथन है दोस्तों, ये रूढ़िवादिता को दर्शाता है, लैंगिक रूढ़िवादिता, यानी कि तुम लड़के हो ये नहीं कर सकते, तुम लड़की हो तुम वो नहीं कर सकते। लैंगिक रूढ़िवादिता यानी कि किसी लिंग को लेकर जो रूढ़ियां बनी हुई हैं उन्हीं को दर्शाता है। तो ऑप्शन नंबर ए यहां पर होगा। दूसरा, एक प्रगतिशील कक्षा में, प्रोग्रेसिव क्लासरूम के अंदर आप क्या देखते हो? अध्यापक को अटल पाठ्यक्रम का पालन करना। अटल का मतलब जो फिक्स पा-, पाठ्यक्रम है, नहीं। आंसर क्या होगा जल्दी से मुझे बताइए। ज्ञान की संरचना के लिए प्रचुर मौके प्रदान करने, यानी कि बच्चों को प्रगतिशील शिक्षा में आप क्या करेंगे? आप खुद ज्ञान का निर्माण करने देंगे। बच्चे क्या करेंगे इसका, इसके अंदर? खुद ज्ञान का निर्माण, बच्चे लर्निंग बाय डूइंग से सीखेंगे। तो आंसर यहां पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 3। अगला, एक गतिविधि के दौरान यानी कि एक एक्टिविटी करते वक्त किसी टीचर ने बच्चे को, छात्र को संघर्ष करते देखा, तो अध्यापिका ने बच्चे को संकेत किया, क्या, क्यों, कैसे। यानी कि यहां पर है एक बच्चा और यहां पर है उसका शिक्षक। बच्चे को थोड़ा सा किसी काम में अटकते देखा तो शिक्षक ने क्या की, उसकी हेल्प की, उसको इशारा किया ताकि उसकी उलझन दूर हो जाए। तो अध्यापिका की यह योजना क्या कहलाएगी बताइए। देखिए, अधिगम के लिए पाड़ या आधारभूत संरचना का काम करेगी, ये कहलाएगी क्या मुझे बताइए। वाइगोत्स्की ने क्या कहा है इसे? पाड़ कहा है। क्या कहा है? पाड़, जिसे आप स्काफोल्डिंग भी बोलते हो। अपनों से बड़ों की मदद, जिससे बच्चे लर्निंग को और बढ़ा पाएं, स्काफोल्डिंग का काम करेगी। ऑप्शन नंबर 2 यहां पर ठीक होगा। अगला चौथा क्वेश्चन, बच्चों के समाजीकरण के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? समाजीकरण, सोशलाइजेशन के बारे में कौन सा ऑप्शन ठीक है बच्चे के, बताइए। विद्यालय समाजीकरण का एक द्वितीयक कारक है, परिवार समाजीकरण का एक प्राथमिक कारक है, बिल्कुल ठीक है ये। अगर बात करें समाजीकरण की, तो आदमी के लिए समाज द्वितीयक होता है विद्यालय, और परिवार होता है प्राथमिक, क्योंकि सबसे पहले आदमी अपने परिवार के लोगों के साथ घुलता मिलता है। तो जो फैमिली होगी वो होगी प्राइमरी, और जो स्कूल होगा वो होगा सेकेंडरी। उसका आस पड़ोस भी जो होगा वो भी सेकेंडरी के अंदर ही काउंट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुबुद्धि का सिद्धांत जोर देता है कि, बहुबुद्धि हावर्ड गार्डनर का सिद्धांत है ये, किस चीज पर जोर देता है? बुद्धिमत्ता की विभिन्न दशाएं हैं, यानी कि बुद्धिमत्ताएं अलग-अलग प्रकार की हो सकती है, म्यूजिकल हो सकती है, उसके अलावा कोई, अ, क्या बोलते हैं, कोई एक अच्छा मैकेनिक हो सकता है, कोई एक अच्छा सिंगर हो सकता है, कोई एक अच्छा मैथमेटिशियन हो सकता है। तो अलग-अलग प्रकार की बुद्धि अलग-अलग होती है। बुद्धिमत्ता की विभिन्न दशाएं बहुबुद्धि सिद्धांत दर्शाता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, लॉरेंस कोहलबर्ग के सिद्धांत के अनुसार किसी कार्य को इसलिए करना क्योंकि दूसरे इसे स्वीकृति देते हैं, नैतिक विकास के कौन से चरण को दर्शाता है? नैतिक विकास के तीन चरण बताए थे, पूर्व परंपरागत, परंपरागत और उत्तर परंपरागत। याद रखना, किसी कार्य को इसलिए करना ताकि दूसरे इसकी स्वीकृति दे, यानी कि बच्चा वो काम करता है जो समाज में वैलिड होता है, ये परंपरागत स्तर पर होता है, जिसे प्रथागत स्तर बोलते हैं, जिसे कन्वेंशनल पीरियड बोलते हैं। तीन पीरियड हैं, छह स्टेज हैं इसमें, तो ऑप्शन नंबर सेकंड यहां पर बिल्कुल ठीक होगा। लेव वाइगोत्स्की का सामाजिक सांस्कृतिक परिप्रेक्ष्य अधिगम प्रक्रिया में डैश के महत्व पर जोर देता है। याद रखना, वाइगोत्स्की का नाम जहां पर आया आप वहां पर लिख देंगे समाज। समाज की भूमिका को बहुत ज्यादा रोल, अ, अ, सु-, समाज के रोल को बहुत ज्यादा मतलब जो है अहमियत देता है वाइगोत्स्की। वो कहता है कि किसी भी चीज को सीखने में समाज का बहुत बड़ा रोल है। तो यहाँ पर आंसर क्या आ जाएगा? आंसर आ जाएगा सांस्कृतिक उपकरण। नेक्स्ट, जीन पियाजे अपने संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत में संज्ञानात्मक संरचनाओं को किस रूप में वर्णित करते हैं? जीन पियाजे बोलते हैं कि आदमी के पास जितना भी ज्ञान है वो उसकी स्कीमा है। याद रखना, आंसर होगा स्कीमा। स्कीमा का मतलब है जितनी भी ज्ञान, जितना भी नॉलेज आपके पास अभी है वो आपकी स्कीमा है। आप डेली कुछ ना कुछ सीखते हैं तो आप डेली अपनी स्कीमा के अंदर चेंज करते रहते हैं। तो learning is equal to change in schema. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत में पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में मुख्य गुण क्या होता है? इसमें काफी गलतियां करते हैं स्टूडेंट, क्लियर कट आंसर बता देता हूं। देखिए, जीन पियाजे के जब भी कॉग्निटिव डेवलपमेंट की बात होगी तो पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, इसके अंदर आपकी जो है विचार और सोच में केंद्रीकरण आना शुरू हो जाता है बच्चे के उसमें, तो ऑप्शन नंबर बी यहां पर ठीक होगा। विकास के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन सही है? डेवलपमेंट के बारे में कौन सा ऑप्शन ठीक है? Which one of the following is true about development?
विकास बहुआयामी होता है, डेवलपमेंट इज मल्टी डायमेंशनल। कैसे? Cognitive development, physical development, affective development, यानी कि बच्चे का शारीरिक, बच्चे का मानसिक और भावात्मक अलग-अलग तरीके का विकास। तो विकास मल्टी डायमेंशनल होता है। जन्म से किशोरावस्था तक बच्चों में विकास किस क्रम में होता है? सबसे पहले बच्चे के अंदर संवेदना होती है, फिर बच्चा मूर्त रूप से देखता है यानी कि कंक्रीट रूप से, और फिर अमूर्त रूप से, एब्स्ट्रैक्ट। आपने देखा होगा सबसे पहले तो संवेदनाएं ही आएंगी बच्चे के दिमाग में, फिर उसके बाद आप बच्चे को कोई भी चीज़ सिखाते हो तो जो चीज़ उसके सामने होती है उसी को देखकर ही बच्चा सीखता है, क्योंकि कॉग्निटिव डेवलपमेंट ही ऐसे होता है, पहले मूर्त फिर अमूर्त। पहले आपको ए से एप्पल जब सिखाई गई तो साथ में एप्पल छाप रखी थी, तो पहले आप मूर्त चीज़ों के सहारे से ही सीखते हो, फिर अमूर्त कंसेप्ट आप सीख लेते हो। क्यों? क्योंकि जो फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज होती है जीन पियाजे के अनुसार, उसके अंदर आपका जो है पूरी तरीके से अमूर्त चिंतन आ जाता है। तो यहाँ पर सांवेदिक मूर्त और अमूर्त, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट, एक प्रगतिशील कक्षा में व्यक्तिगत विभिन्नताओं को किस प्रकार देखा जाना चाहिए? यानी कि एक प्रोग्रेसिव education है, उसके अंदर इंडिविजुअल डिफरेंसेस है, यानी कि एक क्लास है प्रोग्रेसिव जहां पर बच्चे खुद सीखेंगे और उसमें बच्चे अलग-अलग प्रकार से सीखने वाले हैं, तो किस प्रकार आप उन्हें मैनेज करेंगे बताइए। अध्या-, अधिगम की प्रक्रिया में बाधा, अध्यापक के पक्ष पर असफलता, योग्यता आधारित समूह बनाने का मापदंड या अध्यापन अधिगम प्रक्रिया की परियोजना के लिए महत्वपूर्ण। बिल्कुल ठीक है। एक प्रगतिशील शिक्षा है, शिक्षा की क्लास है, यानी कि एक ऐसी क्लासरूम जहां पर बच्चे खुद सीखेंगे, वहां पर इंडिविजुअल डिफरेंसेस हैं। तो टीचर क्या करेगा? टीचर प्लान बनाकर लाएगा कि मैं अपनी क्लास में बच्चों को मान लीजिए एक चैप्टर पढ़ाना है प्लांट्स का, तो कई बच्चे प्लांट्स की मूवी देखकर सीखते हैं, कई बच्चे प्लांट्स को पढ़कर सीखते हैं, कई बच्चे प्लांट्स को देखकर, और कई बच्चे प्लांट्स के साथ एक्सपेरिमेंट करके सीखते हैं, किसी भी तरीके से सीखते हैं। तो टीचर प्लान बनाएगा कि मैं बच्चों को कैसे मौका दूंगा, ठीक है। तो आंसर आएगा अधिगम अध्यापन प्रक्रिया की परियोजना बनाने के लिए। जब टीचर लेसन प्लान बनाता है तो उसे ये ध्यान में रखना पड़ता है कि मेरी क्लास में इंडिविजुअल डिफरेंसेस कितने हैं, कितने प्रकार के बच्चे कैसे सीखते हैं। तो इंडिविजुअल डिफरेंसेस प्रगतिशील कक्षा में अगर हैं तो टीचर लेसन प्लान बनाने से पहले उनको ध्यान में रखेगा ताकि सभी प्रकार के सीखने वाले बच्चों को मौका दिया जाए जैसे वो सीखना चाहते हैं। एक समावेशी कक्षा में डैश पर जोर होना चाहिए, मुझे बताइए क्या होना चाहिए समावेशी कक्षा में? हर बच्चे को सामर्थ्य को अधिकतम करने के लिए अवसर प्रदान करने में समावेशी शिक्षा, यानी कि हर प्रकार के बच्चे उसके अंदर होंगे, सामान्य बच्चे भी होंगे, विशिष्ट बच्चे भी होंगे, हर प्रकार के बच्चे को उसकी एबिलिटी के हिसाब से इवॉल्व करने का मौका देना चाहिए। तो आंसर यहाँ पर होगा फोर्थ। नेक्स्ट है, दिव्यांग अधिकार अधिनियम 2016 के अनुसार निम्न में से किस शब्द, शब्दावली का प्रयोग उपयुक्त है? छात्र जिसे शारीरिक दिव्यांगता है, ऑप्शन नंबर 3 यहाँ पर ठीक होगा। ये 2016 वाला क्वेश्चन याद रखना।
अधिगम कठिनाइयों से जूझते छात्रों की जरूरतों को संबोधित करने के लिए, यानी कि जो लड़के या जो लड़कियां, जो छात्र लर्निंग डिफिकल्टी को महसूस कर रहे हैं उनको दूर करने के लिए, संबोधित करना मतलब दूर करना, एक अध्यापक को क्या नहीं करना चाहिए? शिक्षा शास्त्र और आकलन की जटिल संरचनाओं का प्रयोग। एक बच्चा पहले ही लर्निंग में थोड़ा सा ढीला है, ठीक है, और उसकी लर्निंग की डिफिकल्टीज को आप दूर कर रहे हो, तो उसके लिए आप आसान चीज़ें बनाओगे या उसके लिए आप कठिन चीज़ें बनाओगे? सीधी सिंपल सी बात है, आसान चीज़ें बनाओगे। फोर्थ ऑप्शन क्या कह रहा है कि उसे PEDAGOGY और आकलन की जटिल संरचनाओं का प्रयोग करो, यानी उसे पढ़ाने के लिए भी कठिन तरीके जो आप निकाल कर लाओ और उसे मापने के लिए भी कठिन तरीके नाप के लाओ, तो ये तो बिल्कुल अपोजिट हो गया। ऑप्शन नंबर चार आएगा। सृजनात्मकता की पहचान का प्रमुख लक्षण क्या है? क्रिएटिविटी की प्रमुख पहचान क्या है? क्रिएटिव बच्चा तभी होगा जब बच्चा अलग-अलग दिशाओं में सोच पाए, अपसारी चिंतन, divergent thinking. Divergent thinking is equal to creativity, याद रखना, अपसारी चिंतन की वजह से ही सृजनात्मकता आती है। विविध पृष्ठभूमियों के अधिगमकर्ताओं को संबोधित करने हेतु एक अध्यापक को, यानी कि अलग-अलग पृष्ठभूमि से क्लासरूम के अंदर बच्चे हैं, कोई पंजाब से है, कोई दिल्ली से है, कोई हरियाणा से है, अलग-अलग तरीके के बच्चे आपकी क्लास में हैं, तो एक टीचर को क्या करना चाहिए? हर एरिया से एग्जाम्पल लेकर जो है क्लास में उठाने चाहिए, ठीक है, यानी कि विविध विन्यासों से उदाहरण लेने चाहिए। यानी कि अगर आप कोई प्लांट्स का चैप्टर पढ़ा रहे हो तो आप बता सकते हैं राजस्थान में ऐसे प्लांट होते हैं, दिल्ली में इस प्रकार के हैं, हिमाचल में इस प्रकार के हैं, एमपी में इस प्रकार के हैं। तो ऐसे क्या होगा, जो अलग-अलग पृष्ठभूमि से बच्चे आए हैं क्लासरूम में, उन सबको कनेक्शन महसूस होगा क्लासरूम से। तो विविध विन्यासों से उदाहरण लेने चाहिए, यानी कि अलग-अलग जो, अ, पृष्ठभूमि है बच्चों की, वहीं से उदाहरण लो आप। समस्या समाधान क्षमताओं को किस प्रकार सुसाध्य किया जा सकता है, यानी कि बच्चों को प्रॉब्लम सॉल्वर कैसे बना सकते हो आप, बच्चों की जो प्रॉब्लम सॉल्विंग एबिलिटी है उसको किस प्रकार से आप बेटर कर सकते हो, बताओ। लगातार अभ्यास और कार्यान्वयन पर जोर देकर, समस्याओं को हल करने हेतु अटल प्रक्रिया के इस्तेमाल को बढ़ावा देकर, यानी कि समस्या समाधान की सिर्फ एक ही प्रक्रिया, उसी को ही बार बार करना है, नहीं, समरूपों के इस्तेमाल को बढ़ावा देकर, विद्यार्थियों में डर की भावना पैदा करके, हम्म, लगातार अभ्यास और कार्यान्वयन पर जोर देकर, यानी कि अगर आप जोर देकर है, जा की जगह पर जोर कर लो, इसे क्या कर लो, इसे जोर देकर। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि आप बच्चों से कोई समस्या हल करवाना चाहते हो, मान लो आप बच्चों को प्लस सिखाना चाहते हो और आप चाहते हैं कि बच्चे इन सब का आंसर दें, आपने क्वेश्चन दिए तो आप बच्चों को ये सॉल्व करने के ज़्यादा से ज़्यादा मौके दो, लगातार अभ्यास करवाओ। और कार्यान्वयन का मतलब जो काम दिया जाए उसको करवाना, यानी कि बच्चे को काम दो बराबर और बच्चा बराबर उस काम को करेगा तो धीरे धीरे किसी भी समस्या के समाधान करने की एबिलिटी उसके अंदर धीरे धीरे डेवलप हो जाएगी। तो लगातार अभ्यास और कार्यान्वयन पर जोर देकर। अधिगम की अभिप्रेरणा को किस प्रकार कायम रखा जा सकता है, यानी कि लर्निंग के लिए हमेशा बच्चे को मोटिवेट किस प्रकार रख सकते हो आप, बताओ। बच्चों को दंड देकर बिल्कुल नहीं, मोटिवेशन जीरो हो जाएगी। प्रवीणता अभिमुखी लक्ष्यों पर जोर देकर, बच्चों को बहुत आसान क्रियाकलाप देकर नहीं, जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बच्चे होंगे वो सेटिस्फाई नहीं होंगे अगर काफ़ी आसान काम दे दिया। यंत्रवत याद करने पर जोर देकर नहीं, सभी बच्चे ऊब जाएंगे। प्रवीणता अभिमुखी लक्ष्यों पर जोर देकर, प्रवीणता का मतलब है कि किसी भी काम को करने में आप कितने तगड़े हो गए हो। प्रवीणता अभिमुखी लक्ष्यों पर जोर देकर, यानी कि जो काम सीख रहे हो उसके अंदर एक्सपर्टीज डेवलप करना। अगर बच्चे को आप प्रोजेक्ट बनाना सिखा रहे हो तो प्रोजेक्ट के लिए जो जो चीज़ें ज़रूरी है उन सब में बच्चे की एक्सपर्टीज तैयार करना। प्रवीणता अभिमुखी लक्ष्यों को पर जोर देकर हमेशा आप लर्निंग की मोटिवेशन को बढ़ा सकते हो। आगे बढ़ते हैं। जैसे कि मान लो मुझे एक अच्छा बच्चा एक क्रिकेट खेल रहा है, आप उसे हमेशा ये बताएं कि तुझे एक टॉप क्लास बैट्समैन बनना है, तुझे रणजी ट्रॉफी खेलनी है, बाद में तुझे इंडिया को रिप्रेजेंट करना है, ठीक है। तो जो प्रवीणता अभिमुखी लक्ष्य है, यानी कि जो अचीवमेंट है उसको आगे रखें बच्चे के सामने और उसे बताते रहें कि आपको क्या अचीव करना है, कैसे अचीव करना है। इसी से ही बच्चे की जो गिरती हुई मोटिवेशन है वो हमेशा बढ़ेगी। आगे शर्मिंदगी, देखिए अगर आप बच्चे को शर्मिंदा कर देते हैं तो याद रखना कि संज्ञान पर, कोग्निशन पर नकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है। एक बच्चा अच्छे से कोई चीज़ याद करके गया, आप उसको शर्मिंदा कर दें, उसे डांट दें, तो बच्चा याद की हुई चीज़ भी भूल जाएगा। तो संज्ञान का मतलब होता है कोग्निशन, जो शर्मिंदगी होती है उसका कोग्निशन पर नेगेटिव इफेक्ट पड़ता है। तो यहाँ पर आंसर हो गया दो। ये बीस क्वेश्चन थे दोस्तों। कई स्टूडेंट बोलते हैं सर एक घंटे की क्लास दो घंटे की, दोस्तों मैं खींचने को तो इसको भी मैं दो घंटे की एक घंटे ही खींच सकता था, लेकिन मैं यहाँ पर व्यूज़ लेने के लिए या लंबी वीडियोज़ के चलते ज़्यादा वॉच टाइम लेने के लिए नहीं हूँ। मेरा मेन एम है आप लोगों को कम टाइम में क्वालिटी चीज़ें देना, and quality is better than quantity, ये चीज़ भी आप ध्यान रखें, ठीक है। तो इस वीडियो को भारत के हर उस स्टूडेंट तक पहुंचा दो जो बीस बाईस हज़ार रुपये खर्च नहीं करना चाहता और नहीं करने चाहिए, अपने खुद की तैयारी से जो सेल्फ स्टडी से चीज़ें करना चाहता है। और एक चीज़ मैं और बता देता हूँ, पेडागोजी स्पेशल बैच या कोई भी बैच कहीं पर हो, आप हमारी वीडियो से उनको कंपेयर कर लेना, तोते उड़ जाएंगे, खास करके पेडागोजी और साइकोलॉजी में, ठीक है। तो जो पेड कोर्सेज हैं और जो हमारा कोर्स है दोस्तों, टक्कर ही नहीं है कोई, बिल्कुल ठीक जगह पर हो आप, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों से मिलता हूं, आग की तरह फैला दो अपने दोस्तों के बीच में इस वीडियो को। और ये बीस क्वेश्चन का पीडीएफ भी मैं आप लोगों तक शेयर करूंगा। कई लोग मुझे बोलते हैं सर आप आंसर टिक नहीं करते, आपकी पीडीएफ में आंसर नहीं मिलते, तो मैं आप लोगों को अपंग नहीं बनाना चाहता हूँ, कुछ आप भी ट्राई कीजिए ना।
आपके सामने क्वेश्चन आ गए, उनके आंसर भी आ गए, नहीं आप खुद उनका आंसर निकालिए। अगर आपको आंसर नहीं लगता, नहीं पता लगता कि आंसर क्या है, तो वीडियोस तो मैं साथ साथ दे ही रहा हूं, खुद भी आपको कुछ करना पड़ेगा, इसीलिए मैं आंसर नहीं लगाता हूं। वीडियोस देखिए, बाद में खुद पीडीएफ खोलकर उनका आंसर देने की कोशिश कीजिए, आपको पता लग जाएगा, रिवीजन हो जाएगी आपकी। ठीक है, ये तरीका बेस्ट है। टेलीग्राम ग्रुप पर इसकी भी मैं पीडीएफ शेयर करूंगा, जल्दी से शेयर करो दोस्तों के बीच में इस वीडियो को। ठीक है, टेक केयर। और कमेंट भी आपके नंबर कितने आए।